लूट की घटना का बारा पुलिस ने किया खुला साथ छे शातिर लुटेरे गिरफतार वा लूट का माल बरामत बारा प्रियाक राचे सेस्पी सर्विस्ट्रेश्टित्रि पार्ठी की निर्देश परेस्पी यमनापास और अब दिक्षित के मार के दर्शन में अव्यात कारों बार करने वाले अपराधियों पर अंकुष लगाने के लिए चलाय जा रहे अभियान के तहत बारा थाना प्र लुटेरे सोनु भार्दिया लाल चंद पासी ननके उर्फ सागर अनुपम नन्हे राहूल को घेरा बंदी करके गिरफतार किया गया बारा पुलिस टीम ने गिरफतार हुए शातिर लुटेरों के पास से खटना में प्रियूपते दो मोटर साइकल, वालूट की, डीजे मशीन, म्यूजिक सिस्टम, स्ट्रेजर, मिकसर, स्टेपलाइजर, लैप्टॉप, मैच, चार्जर, दो स्मार्ट, मोबाइल फोन और ए डीजे संचालक द्वारा तहरीर दे कर आरोप लगाया गया, शादी समहरों से कारिक्रम संपन करा कर लोट रहा था तभी, रास्ते में कुछ साधिर आरोपी घेरा बंदी करके, बल का प्रियोग करते हुए मार पीट किये, और डीजे का म्यूजिक सिस्टम समेद अने सामान लेकर फरार हो गया, मामले के उस अंग्यान में लेते हुए बारा थाना प्रभारीटी का रामुर्मा ततकाला ग्यात, अपराधियों के खिलाफ मुकदमा पंजिक कर घटना का खुलासा करने के लिए टीम कठित किये, वहीं मुख्बिर की सूचना पर थाना छेत्र से घटन में सलिप्त मास्टर माइंड समेथ सारे आरोपी को गिरफतार कर सलाकों के पीछे पहुचाया गया, उन्होंने कहा अब राध करने वाले ब्यक्तियों के लिए यमनापार में कोई जगा नहीं, लगातार पुलिस टीम द्वारा इसी तरह प्रभाविकार रिवाही की की ताकि कानून पर वस्था मत्बूत बनी रहे, आपको बता दें अब आत कारोबार करने वाले माफियाओं में हर कंप मचा है, प्रियाग एक्सप्रेस ने उसके लिए प्रियाग राध से जिला क्राइम ब्यूरो रोहित सर्मा की खास रिपोर्ट, दिनांग 31 मई 2021 को अग्यात वेक्तियों द्वारा भल प्रियोग करके उसका डीजे का समान जिसमें डीजे बजाने का म्यूजिक सिस्टम और लैप्टॉप और रहते हैं उसे इन लोगों द्वारा लूप लिया गया है, तदकाल अभयोग पंजिकरित करके इसमें इसके अनावरण हेतु और बरामगी हेतु कई टीमें लगाई गई थी जिसमें आज दिना गठारा जून को थाना बारा के थाना देक्ष इंस्पेक्टर टीगा राम के नेत्रित में पुलिस टीम को सफलता मिली है और इसमें छे अपराधी गिरफतार किये गए हैं जिनके पास से लूट का शत प्रति और तलाशी के समय से इनके पास से एक जिन्दा तमंचा और कार्तूज भी बरामत किया गया है इन सभी को आई नाई का विरक्षा के लिए भीज दिया गया है